नमस्कार दोस्तों, तो IT stocks में आज के दिन देखिए, मैं कल भी कह रहा था खुशखबरी है IT stocks के लिए और ये खरीदी है अब IT stocks. IT stocks गिरती मार्केट में आपको बचाएंगे और ये अब उस लेवल पे पहुंच चुके हैं और एक पॉजिटिव न्यूज आई है इनके रिगार्डिंग कि अब और ऊपर जाएंगे। IT stocks का मान के चलिए, अब इनसे अच्छा स्टॉक्स नहीं है मार्केट के अंदर इस टाइम पे। कोफोर्ज की बात कर लीजिए आप, एचसीएल की बात कर लीजिए, मेम्फिस, infosys, L&T, TCS, Wipro. मैं जाऊंगा infosys, TCS और Wipro. अब वो प्राइस पे पहुंच चुके हैं ये तीनों, जहां से इनका गिरना देखिए पांच सात परसेंट गिर सकती है। अगर मार्केट बीस परसेंट दस परसेंट भी गिरे तो ये पांच सात परसेंट से ज्यादा नहीं गिरने वाले। अब ये, ये उस प्राइस पे पहुंच चुके हैं और इस प्राइस पे अकोमुलेट करना बनता है इस शेयर्स का। और क्यों कह रहा हूं मैं, देखिए डॉलर के प्राइसेस लगातार बढ़ रहे हैं रुपीज के मुकाबले। अब डॉलर इक्यासी रुपए पैंतालीस पैसे का हो गया आज के दिन में। अगर मान के चलिए एक कंपनी का हजार डॉलर का बिजनेस था यूएस से पहले के लिए, अगर प्रॉफिट की बात कर रहा हूं मैं डायरेक्ट डायरेक्ट, तो उसे पहले मिलते थे करीबन करीबन उनासी हजार रुपए, क्योंकि उनासी रुपए का था और पहले तो पिछहत्तर भी था कभी, ठीक है वो छोड़ देते हैं, उनासी अभी की मान ले, अब हो गई इक्यासी हजार चार सौ पचास रुपए, दो हजार चार सौ पचास रुपए का प्योर प्रॉफिट बिना कुछ करे, विदाउट स्पेंडिंग ए पेनी, इतना प्रॉफिट उसे एक्स्ट्रा होगा। ये मान के चलिए IT stocks को। infosys का असर मैं कल ही बता चुका था, infosys सर ये अब, अब इनमें थोड़ा पॉजिटिव सेंटीमेंट आएगा, थोड़ा नेगेटिव हो सकता है। देखिए पांच चार परसेंट का कोई बड़ा है, अब खेल रह नहीं गया है, अब थोड़ा थोड़ा खेल रह गया है, एक दो परसेंट पांच परसेंट बस। मार्केट जितनी मर्जी गिरे ये पांच सात परसेंट से ज्यादा नहीं गिरेंगे। अभी Wipro की अगर बात कर ले तीन सौ पचानवे पे है, TCS की बात कर लें, एचसीएस, जितने भी IT stocks हैं जो कि बीस परसेंट से ज्यादा गिर चुके हैं, मैं वैसे बता रहा हूं बीस परसेंट से ज्यादा जो गिर चुके हैं उन्हीं में इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हूं। सब्सक्राइब कीजिए वीडियो अगर आपको पसंद आता हो चैनल, और प्लीज बेल आइकन दबाइएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। देखिए जैसे टाटा गिर चुका है बाईस परसेंट, टीसीएस, तो जैसे इतने स्टॉक जो गिर चुके हैं अब उनका गिरने का ज्यादा चांस नहीं बचा है। और जैसे जैसे रुपया कमजोर होगा इनकी वैल्यूएशन बढ़ेगी, ये याद रखिए।